वित्त मंत्री दिया कुमारी ने कल भाजपा सरकार का पहला पूर्ण बजट पेश किया है। वैसे तो इस बजट में कई लोगों को, कई समुदायों को, कई वर्गों को काफ़ी कुछ दिया है, हालांकि कुछ नाराज़गी भी देखने को मिली, लेकिन बात करें अगर किसानों की, कृषि की, तो इस बजट में कृषि के लिए, कृषकों के लिए क्या कुछ है जानेंगे। भाई साहब, कल जो बजट पेश हुआ है उसके अंदर किसानों के लिए काफ़ी कुछ बात कही गई है, भले ही वो बिजली को लेके हो, पानी को लेके हो, ज़मीनों को लेकर हो, क्या आप, आप किस प्रकार से देखते हैं?
देखो, ये जो बजट है इसमें पर्टिकुलर कृषि बजट में जिन बातों का समावेश किया गया है वो विजन के साथ किया गया है। दो हज़ार सैंतालीस तक राजस्थान विकसित भारत बने तो उसमें राजस्थान का कोई ऐसा पर्टिकुलर वर्ग नहीं हो जिसको लाभ नहीं मिले। सब जो इंफ्रास्ट्रक्चर डिजाइन होगा उसका टोटल लाभ कृषि को भी मिलता है, इधर से उधर कृषि का सामान और उत्पाद ले जाने में लाभ मिलता है। बिजली की आपूर्ति दो हज़ार सत्ताईस तक किसान को दिन में बिजली मिले, इसे सुनिश्चित करने का उल्लेख कल के बजट में किया गया है। किसान को जिस प्रकार की चीज़ों की ज़रूरत होती है उन सब में टेक्निकली और इंस्टीट्यूशनली जो सपोर्ट चाहिए वो सारा देने की कोशिश बजट में अनाउंस की गई है। किसान पर्टिकुलर कोई मांग उसकी नहीं है, किसान एक ऐसा वर्ग है जिसको देने का और लेने का कोई अंत नहीं है, वो अनंत रूप से पूरे समाज को देता है और समाज उसे देता है। सरकार उसमें सेतु का काम करने की भूमिका में कल बजट में अपनी भूमिका सफलतापूर्वक निर्वहन करने में सफल रही है।
अच्छा, ऑर्गेनिक खेती के लिए भी काफ़ी कुछ इस बजट में किया गया है और कई सालों से ये डिमांड भी की जा रही थी किसानों के द्वारा। जैसे परंपरागत जो कृषि होती है उसका एक सीज़न होता है, उस सीज़न के बाद में, उस खेती के बाद में किसान लगभग खाली बैठता है, तो ऐसे में उनको, किसानों को कई अलग अलग माध्यमों के माध्यम से समझाया भी गया कि आप ऑर्गेनिक खेती करें, तो इस बजट में भी ऑर्गेनिक खेती के लिए काफ़ी कुछ है।
बागवानी और हॉर्टिकल्चर जो सारा विषय होता है उस पर बजट में कई प्रकार के प्रावधान कल किसान के लिए किए गए हैं। बेसिकली तो हमारा जो किसान है, जैसे पंजाब के किसान को कृषि उत्पाद बढ़ाने के लिए जिस प्रकार जो केमिकल्स का और सपोर्टिव जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, केमिकल्स हैं, उनका जो यूज था उसके कारण खेती जहरीली होती जा रही थी। अगर खेती को परंपरागत रूप से किया जाएगा तो परंपरागत रूप से उत्पाद किए गए अनाज की कीमत भी ज़्यादा मिलती है, स्वास्थ्य के लिए भी लाभदायक है। और इन सारी बातों का समावेश उसमें कल के बजट में हॉर्टिकल्चर के लिए अलग से पूरा इंस्टीट्यूट ट्रेनिंग और इजराइल की ट्रेनिंग, अन्य देशों की ट्रेनिंग और भारत भर में प्रदेश भर के लोग जाकर के उन कृषि केंद्रों का अवलोकन करने की भी व्यवस्था कल के बजट में अनाउंस की गई है, जिससे कुछ जो चुनिंदा और एडवांस किसान हैं वो उस बात का लाभ ले सके और वहाँ की स्थिति परिस्थिति के अनुसार अपने को ढाल सकें। ये सारी व्यवस्थाओं का उल्लेख बजट में हुआ है।
पंकज मीणा जी भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। पंकज जी, 35 लाख ब्याज मुक्त ऋण देने की भी इस बजट में बात की गई है और जिस प्रकार से अभी नानू जी ने भी कहा कि आ, किसानों को ट्रेनिंग दी जाएगी, उन्हें अलग अलग देश में भेजा जाएगा, आपके नज़रिए से किस प्रकार से किसानों के लिए हितकारी बजट हो सकता है?
देखिए, छः महीने पहले जब माननीय भजनलाल जी के नेतृत्व की सरकार बनी तो हमारा विज़न था गांव गरीब किसान की उन्नति। और मैं ये समझता हूँ कि अगर कल के हम बजट को देखें तो पूरी तरह से गांव गरीब किसान की उन्नति का बजट था, जहां हमने किसानों को जो दीर्घकालीन ऋण की सीमा बढ़ाई है और न केवल सीमा बढ़ाई है, उसका बजट एलोकेशन भी बहुत अच्छा किया है कि जिससे इससे कवरेज ज़्यादा बढ़ सके, किसानों को अधिक ऋण मिल सके। साथ में एक चीज़ हम देखे जाए तो किसानों की जो मूलभूत आवश्यकता होती है वो एक बिजली सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है। तो आपने देखा होगा पिछले दो महीने पहले माननीय भजनलाल जी ने एक दो लाख बत्तीस हज़ार करोड़ का एमओयू किया था बिजली तंत्र को राजस्थान में मजबूत करने के लिए, और वही सब चीज़ें इसके अंदर भी नज़र आई कि जब इन्होंने बिजली का इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए इस बजट के अंदर एक अच्छी मात्रा के अंदर बजट एलोकेशन किया। जहाँ तक बात है किसानों की ट्रेनिंग की, तो मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि किसानों को ट्रेनिंग का कंसेप्ट भारतीय जनता पार्टी की 2003 की माननीय वसुंधरा जी के नेतृत्व की सरकार में प्रारंभ हुआ था। तब हमने इजराइल किसानों को भेजना शुरू किया था। और ये राजस्थान के किसान का दुर्भाग्य देखिए, जब जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार आती है तभी ये किसानों की ट्रेनिंग का प्रोसेस शुरू होता है, और जब जब कांग्रेस की सरकार आती है ये किसानों की ट्रेनिंग का प्रोसेस बिल्कुल बंद हो जाता है। तो मुझे ये लगता है कि भारतीय जनता पार्टी जो गांव गरीब किसान के कल्याण के विज़न लेके आई है उसमें खरी उतरती हुई नजर आ रही है।
भाई साहब, एक जो मूलभूत जो परेशानी जो किसानों को आती है वो बिजली की आपने बात करी दी, पानी भी एक बहुत बड़ी ज़रूरत किसान की है और माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय पे नदियों को जोड़ने की बात की गई थी। हालांकि भजन सरकार ने स्टार्टिंग में ईआरसीपी योजना हो, यमुना जल समझौता, वो सब कुछ करा है, लेकिन क्या आपको नहीं लगता राजस्थान की विशेष तौर पे बात करें तो यहाँ पे जो पानी की जो मूलभूत समस्या है उसे लेकर भी काफ़ी काम किया जाना चाहिए?
देखिए, निश्चित रूप से पानी को लेकर बहुत काम किए जाने की गुंजाइश है, बहुत काम किया जाना चाहिए, परंतु दुर्भाग्य यह है कि अब तक हम इस मामले में राजस्थान बहुत पिछड़ा रहा। परंतु मैं इस बात के लिए बड़ा प्रसन्नचित होकर के बात कहता हूँ कि माननीय भजनलाल जी के नेतृत्व की जो सरकार है वो पानी की मूलभूत सुविधा के ऊपर काम कर रही है। जहाँ हमने शेखावटी के नए छः जिलों को यमुना जल समझौते के माध्यम से पेयजल उपलब्ध कराने का काम किया, तो वहीं E R C P link परियोजना के माध्यम से हमने नए 21 जिलों को पेयजल और सिंचाई का पानी उपलब्ध कराने का काम किया है। और मुझे ये लगता है कि इन सब के अलावा जो चीज़ सबसे ज़्यादा अछूती रह रही है, ये हम हमारे राजस्थान का जो पूर्वी क्षेत्र है, गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर क्षेत्र का, वहाँ नहरी तंत्र को मजबूत करने के लिए जो इस बजट के अंदर एलोकेशन हुआ है, मैं ये समझता हूँ कि लगभग लगभग हम 80 परसेंट राजस्थान इन से तीनों योजनाओं के माध्यम से पेयजल संरचना को मजबूत करने का काम कर रहे हैं।
एक और सवाल यहाँ पर ये बनता है कि जिस प्रकार से पेट्रोल, डीजल और एलपीजी इसकी जो रेट्स हैं वो कम होने का हालांकि सभी वर्ग इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन विशेष तौर पर किसानों की अगर बात करें तो किसानों के उपकरण हैं वो डीजल से चलते हैं, उनकी फसलें बेचने का काम गाड़ियों से होता है जिसमें पेट्रोल डलता है। कई ऐसी सारी चीज़ें हैं जो कहीं ना कहीं पेट्रोल डीजल पर निर्भर है, उन्हें लेकर कुछ नहीं किया गया।
देखिए, पेट्रोल-डीजल का मामला बड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है, क्योंकि पिछले सरकार के समय लगातार स्टेट का जो वेट है वो बढ़ाया गया और इस कदर बढ़ाया गया कि राजस्थान का आर्थिक तंत्र है वो बहुत ज़्यादा पेट्रोलियम उत्पादों से जो है वेट प्राप्त होता है उसके ऊपर निर्भरता करने लगा। परंतु हमारी सरकार इस दिशा में बहुत काम कर रही है और मैं ये समझता हूँ कि जल्दी वेट के द्वारा आ, आ, कम करके हमको पेट्रोल-डीजल के ऊपर छूट मिलने का प्रयास होगा। और मैं इस बात के लिए फिर पुरजोर तरीके से ही कहना चाहूँगा कि पेट्रोल-डीजल के जीएसटी में नहीं लाना ये कहीं ना कहीं कांग्रेस शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों के एक षड्यंत्र था, जिसके कारण से कुछ राज्यों के जो जनता है वो पीड़ा भोग रही है।
सब एक आखिरी सवाल है, क्योंकि हमारे देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शासनकाल में किसानों का एक बहुत बड़ा आंदोलन देखा है और उसमें एक जो मूलभूत जो मांग थी वो फसलों पे एमएसपी की मांग थी, उस पर क्या कहेंगे?
देखिए, मैं एक ही बात कहना चाहूँगा, किसान आंदोलन जो हुआ था, मैं चूँकि किसान परिवार से हूँ, किसानों की समस्याओं से मैं बहुत रूबरू होता हूँ। निश्चित रूप से तीन जो किसान कानून आए थे वो बहुत ही अच्छे कानून थे और वो हमारे मार्केटिंग तंत्र को मजबूत करने के कानून थे। दुर्भाग्य से हम किसानों को समझा नहीं पाए और किसानों को बरगलाया गया, जिसके कारण से प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी ने वो कानून वापस लेके अपने बड़े दिल का परिचय दिखाया। परंतु किसानों का मार्केट मार्केटिंग तंत्र मजबूत हो, इसके ऊपर हम काम करते रहेंगे। और मुझे ये लगता है कि एमएसपी पे संपूर्ण फसल खरीदी जाए, इसके ऊपर एक दे, देश में बड़ी चर्चा होने की आवश्यकता है। ये एक अभी तक ऐसा है कि कुछ चुनिंदा दस बीस लोगों के द्वारा एमएसपी पे खरीद के नाम पे देश के करोड़ों किसान को बरगलाया जा रहा है। ये बिना चर्चा बिना चिंता के संभव है क्या? मुझे नहीं लगता इस बात में।
क्या लगता है एमएसपी लागू होगी?
नहीं, एमएसपी देश में लागू है। एमएसपी पे देश में क्या अन्न खरीदा जाता है, तेईस सरकार प्रकार की फसलें खरीदी जाती है और उसके लिए एक सीमा निर्धारित होती है और वो सीमा भी इस बात पे निर्धारित होती है कि जो सरकारी मशीनरी है, सरकारी तंत्र जो है वो कितना जो तो खरीदती है अन्न या तिलहन खरीदती है, उसको खपा सकती है। पर एक बार इस बात को कल्पना करना चाहिए देश के सभी बुद्धिजीवी लोगों को, क्या शत प्रतिशत अन्न और तिलहन खरीद सकती है सरकार, और खरीद के उसका उपयोग किस प्रकार से होगा? मुझे लगता है इस बात पर एक गहरी चर्चा होने की आवश्यकता है।
बिल्कुल, तो जिस प्रकार से आपने देखा कि किसान मोर्चा के तमाम जो अधिकारी हैं उनका भी कहना है, क्योंकि ये खुद भी एक किसान परिवार से आते हैं, इनका साफ तौर पर कहना है किसानों के लिए इस बजट में काफ़ी कुछ है, भले ही वो बिजली की बात हो, पानी की बात हो, फसली ऋण की बात हो या किसान जो लोन लेते हैं उनकी बात हो, तमाम ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें कवर किया गया है और जो चीज़ें इस बजट में कवर नहीं की गई हैं वो जाहिर सी बात है अगले आने वाले चार साल में उन चीज़ों पर ध्यान दिया जाएगा, उन पर फोकस किया जाएगा। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।